केर्ल आश़ुद सो गाइज हमने इस फोटो & गलेरी के अंधर से सलेक्ट कर लिए देनि तो यहां से आप क्रॉप कर सकते हो मैंने क्रॉप कर लिया क्रॉप कर लेने के बाद गज अब आपको इस पिंसिल वाले आइकोन पर क्लिक करना है यहां पर जाने के बाद यहां कॉंट्रास्ट को हम इंग्रीज कर लेंगे यहां पे Ambience को लगबग बरहा लेंगे 12 या 13 के राउंट फिर सेडोज को बरहा लेंगे Highlights को कम कर लेंगे सेडोज को सिर्फ 1% ही बरहेंगे दिन यहां से डन कर लेंगे ठीक है अब इस Pencil वाले आइकोन पे आपको क्लिक करना है दिन यहां से जाना है Vintage के इंदर यहां से आपको 12 नंबर वाले एफेक्ट सेलेक्ट कर लेना है यहां से चुरेशन को फिलाल के लिए बढ़ा रहे है यहां पे आपको दिख रहे विगनिट इस्टेंथ इन सब को आप कमिया ज्यादा करके देख सकते हो अपनी फोटो के अकौडिंग बाकि आपको इस फोटो पे अच्छा एफेक्ट आ जाएगा ठीक है यहां से चुरेशन को हम 3 रखने है एंड एस्ट्राइल स्टेंथ को लगभा कितना रखने है देन यहां से आपको अपलाई कर देने है अब आपको यहां से चला है एडिट इस्टैक वाले उप्शन पे अब यहां से विंटेज वाले उप्शन को स्लेक्ट करना है और इस बीच वाले पैंसिल का इकॉन पर क्लिक करके इंवर्ट कर लेना है ठीक है अब गई आपको अपने पूरे फेस से और पूरे क्लोथ से इस इफेक्ट को हटाना है तो कुछ इस तरीके से आप विंटेज ज आपको पूरे बॉड़ी पार्ट से मतलब कुछ इस तरीके से इरेस कर लेना है तो मैं जल्दी-जल्दी से कर लेता हूँ हाथ हो गई जभी आप देख पर हो कि हमने इतना काम कर लिया देन यहां से डन कर लेना है अब गई यहां से बैक जाना है ठीक है आप गरें यहां से आपको जाना है सौरी दिया हमें पहनिस विल्द आइकोन के अदर आ गया यहां जाना एडिट स्टैक आट संग के अंदर देनिया जाने की इस विछ आपको फ्रहों कर लेना मतलब को पूरा माइन संडेड करिए यहां से देन कर लेना है अब आप देख प्रवगाइज की पूरा बैक्गराउंड हो गया तो इतना हो जाने के बाद आपको इस पिंसल वेले इकोन पे क्लिक करने सेलेक्टिब एक ट्रिक करने कुछ इस तरीके से आपको अपनी फेस को सलेक्ट करके अपनी फेस मतलब ब्राइटनिस डाल लेनी है ताकि आपकी फेस जो है वाइट दीखें मतला फेस गोडा दीखें ठीक है उसके बाद आपको यहां से जाना है कर दो देने नीचे के बनी होगी इसको आपको थोड़ा सा नीचे कर देना है इसको आपको लगबग इतना रखना है बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं एंड सबसे अब यहां से आपको जाना होगा वाइट वैलेंस के अंदर जाने के बाद टेंपरेचर को आपको कम कर लेना है तेंपरेचर आप जितना आपको कलर चाहिए अपने बैकरण में उतना आप देख सकते हो बाकि टीन्ट को मैं जीरू रख रहा हूं ठीक है तो इतना आपको कर करेना है टेंपरेचर को लगबग मैंने माइनस यहां पर माइनस फोटी के राउंड हम रख रहे हैं आप इससे कम या ज्यादा भी रख सकते हो ठीक है बाकि इस एडिट स्टेक वाले ऑप्शन के अंदर जाएंगे फ्यू एडिट के अंदर देन वाइड वैलेंस एंड तक ही ज्यादा आपका टाइम ना लगे और आप जल्दी से सीख पाऊ है कि आपको इस इतना काम हो गया देन आपको यहां से आप आई वाले ओप्शन को ओन या आउप करके देख सकते हो यहां से आपको वीजिविलेटी पता चल जाएगी देन यहां से बैक जाना है बैक जाने के बाद कैच्श पिंशिल वाले आइकोन पे ख्रिक करेंगे दोबारा सेलेक्टिव के अंदर जाएंगे प्रेक को स्ल्ट कर लेंगे कि यहां पर भैटनेस को इंकिरीज कर देंगे डिकरीज कर देंगे टो यह आपके एक produktि कितना फेस पे ब्राइटन कना चाहते हो उ अगर आपको इसके एक डेडिकेटेड वीडियो चाहिए कि फेस एप कैसे यूज करते हैं तो आप कमेंट किजिए मैं एक डेडिकेड वीडियो बना दूंगा ठीक है आपको इस तरीके से आपको इसते ामांट बरा देना थینकुम, कोण आपको अपने ब्लड पर अलग तरीक की है बोके भी है यहाँ पर देख पार हूं कि यह वाला भी काफी अच्छा लग रहा है तो जो आपको चाहिए आप यहां से सलेक्ट कर सकते हो सब आपके ही आथ में है देंगेज अब आपको इस फोटो को सिंपली से पे क्लिक करके सेब कर लेना है ठीक है तो यह फोटो हमारी गैलेडी के अंदर सेफ हो गई बिल्कुल है गालेडी में तो आपके यह विल्स नेख्व वीडियो गाई लव्यू ओ टेक्ट केर बागाई